Hey friends, my name is Vivek. In this particular video मैं आपके साथ शेयर करूंगा 20 डेज का एक ऐसा डे वाइज प्लान जो WBJEE 2024 के लिए अगर आप पढ़ते हैं तो आपके लिए कमाल हो जाएगा। सबसे पहले बता दूं, न्यूज़ आ चुका है कि जो है आपके पास 18,000 बच्चों का जो है इंक्रीमेंट हो चुका है इस साल रजिस्ट्रेशंस में। 1,42,000 स्टूडेंट्स इस साल जो है रजिस्टर किए थे, लास्ट ईयर 1,24,000 थे। तो इसके बाद जो है 18,000 ऑलमोस्ट 17,773 स्टूडेंट्स का जो है इस साल ज़्यादा इंक्रीमेंट हुआ है। इसके अलावा आपने अगर देखा होगा 2020 में 70 की 79,000 स्टूडेंट्स थे, अब जो है 1,40,000 है, ऑलमोस्ट क्लोज टू 95% या 100% का इंक्रीमेंट है। सो WBJEE में काफ़ी बच्चे बैठ रहे हैं, पढ़ने की ज़रूरत है। तो वो तो एक अलग बात है, एक, एक अलग ही न्यूज़ है, उसमें हम लोग अपने आप को डीमोटिवेशन नहीं करते। 20 डेज़ जो हम पढ़ सकते हैं, जिसको हम एक्सेल आउट कर सकते हैं, उसके बारे में बात करते हैं। मैंने कैट प्रिपरेशंस में भी डेली शेड्यूल्स बना रखे थे, वीकली शेड्यूल पहले रन करता था और लास्ट मंथ में डेली शेड्यूल रन करता था। तो ये डेली शेड्यूल मैं आपके साथ शेयर करूंगा आपके WBJEE preparations के लिए। मैंने इसमें यूटिलाइजेशंस किया है आपके जो भी आपने नोट्स अभी तक बना रखे। इसके बाद जो है प्रीवियस ईयर्स पेपर का कोई भी कोचिंग मटेरियल की ज़रूरत नहीं है। कैसे कैसे आप चैप्टर वाइज वेटेज का यूज़ करके जो है अपनी तैयारी को स्ट्रीमलाइन कर सकते हो, वो हर चीज़ का मटेरियल मैं आपके वीडियो में शेयर करूंगा। ये वीडियो को बनाने में बड़ी मेहनत लगी है, तो आप लोग प्लीज़ रिकमेंड करूंगा कि मैं आप अपने फ्रेंड्स के साथ किसी भी ग्रुप में आप हैं सो वो उन ग्रुप्स में आप शेयर करें, तो उससे भी उनको भी काफ़ी मदद हो सकती है। और अगर आप इसके हिसाब से कैसे कुछ चेंजेस कर सकते हैं जेईई मेंस प्रिपरेशंस के लिए या फिर कैसे, तो वो भी मैं आपको बीच में बताता चलूँगा। तो चलिए शुरू करते हैं। direct admission के लिए आप ऑल इंडिया बेसिस में किसी भी कॉलेज को टारगेट कर रहे हैं तो आप जो है साइड में दिए हुए डिटेल्स को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं या फिर आप हमारे ऑफिस को विजिट कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं, बात करते हैं WBJEE preparation की। मेरा नाम है vivek, मैं ऐसे ही बेहतरीन वीडियोस बनाता रहता हूँ। दोस्तों सबसे पहले हम देख सकते हैं कि 20 डेज मैंने बना रखा है। फिफ्थ अप्रैल से ये प्लान चालू होता है और जो है ये प्लान आपके ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल तक चलेगा। तो 21 डेज हो जाते हैं टोटल, बट मैं चाहता हूँ कि आप 20 डेज के हिसाब से लेकर चलें क्योंकि 19 तारीख को मैं ये शेड्यूल कंप्लीट कर दूंगा आपका। इसके बाद जो है सॉरी ट्वेंटी फोर्थ को कंप्लीट होगा। इसके बाद जो है आप 20 डेज़ का प्लान जो भी आप देख पा रहे हैं, हम सबसे पहले बात करें तो फिफ्थ अप्रैल से हम शुरुआत करेंगे। फिफ्थ अप्रैल में हम चाहते हैं कि आप मैथ्स के बारे में प्रैक्टिस करें। सो उसको कैसे प्रैक्टिस करते हैं, सबसे पहले तो आपको देखना है कि ये जो मैथ्स है, मैथ्स में आपको 3 टास्क डेली करने हैं। अब देखिए इसमें आपका जेईई मेंस का जो प्रिपरेशन आता है वो एक साइड बाय साइड आता है, उसको आपको एक्स्ट्रा करना पड़ेगा। अगर आपको बड़ी मेहनत करनी है, सब कुछ टारगेट करना है, तो आपको पढ़ना भी ज़्यादा पड़ेगा। ओके, तो वो आप पहले से दिमाग में लेकर चलो। ये वाला पीडीएफ भी आपको मिलेगा, चिंता की बात नहीं है, पर आप इसको चेंजेस कैसे कर सकते हो उसके लिए एक्सेल शीट भी मिलेगा, तो चिंता की बात नहीं है। सबसे पहले टास्क आता है कि आप 10 क्वेश्चन प्रैक्टिस करें, 10 अपने 5 चैप्टर से। आप कौन से चैप्टर्स आपको कवर अप करने हैं, तो उसके लिए जो है मैं दोस्तों आपको एक एक्सेल शीट दूंगा जहां पर आपको पता चलेगा कि चैप्टर वाइज कौन कौन से वेटेजेस हैं।
किसको कितना वेटेज मिला है प्रीवियस ईयर्स में। और देखिए बहुत सालों में कभी वेटेज ऊपर नीचे होता रहता है, तो इसलिए मैंने एक परसेंटेज फॉर्म में आपको बनाने की कोशिश की है। तो मैथ्स में देखिए प्रोबेबिलिटी सेवन परसेंट, हमेशा प्रोबेबिलिटी ज़्यादा पूछा जा रहा है, तो वो अगर आपका मेजर टॉपिक है तो आप उसको देख सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो वेक्टर सेवन परसेंट है, तो ऐसे हिसाब से जो है आपको परसेंटेज दिखेगा। और लास्ट में जो कौन कौन से कम परसेंटेजेस से आ रहे हैं, जैसे permutation, combination, theory of equations, complex number सारा कम आते हैं, बट इसके अलावा आपको दूसरे सब्जेक्ट जो है ज़्यादा देखने को मिल जाता है। तो इसमें जो है आप इसी हिसाब से परसेंटेजेस में ये सारे टॉपिक्स को उठा सकते हो और कुछ एक्स्ट्रा टॉपिक्स भी है, आपको सिलेबस का भी पीडीएफ जो है मैं प्रोवाइड कर दूंगा। इसके अलावा आपको यहीं पर फिजिक्स का भी टॉपिक्स दिख जाएगा, यहाँ पर आपको केमिस्ट्री के भी टॉपिक्स दिख जाएंगे, वो भी चैप्टर वाइज वेटेज के साथ। इसके बाद दोस्तों आपको जो है सबसे पहले मैंने डिवाइड किया कि 2017 में का जो आपका मैथ्स का पेपर होगा उसका कैटेगरी वन सिर्फ 75 जो क्वेश्चंस आते हैं वन मार्क्स ईच, उसको आपको जो है टू आवर्स के टाइम लिमिट पर एग्जाम को देना है। और आपको जब ये एग्जाम देना है तब जो है आप सोल्यूशंस के साथ नहीं खड़े रहेंगे, दो घंटे अपने टाइमर लगाएंगे, जितना आपसे हो सके पैंतीस क्वेश्चन हो सके, स्किप करते करते जितना भी क्वेश्चन हो सके। एक चीज़ आपको ध्यान रखना है कि आप कभी भी गेस नहीं मारेंगे, सिर्फ जितना आपसे सॉल्व होता है बस वही देंगे। अगर दस ही सॉल्व होता है आउट ऑफ सेवेंटी फाइव काफ़ी है दोस्तों, आप बहुत आगे अपने स्टूडेंट से, दूसरे स्टूडेंट से। दस क्वेश्चंस का मतलब होता है दस मार्क्स, दस मार्क्स मतलब हो गया आपका ऑलमोस्ट क्लोज टू आप one lakh forty thousand students में ऑलरेडी आपकी जो रैंक है वो पचास साठ हज़ार के आसपास आ चुकी है, सिर्फ एक पेपर का एक सेक्शन देने से। सो आपको समझ के रखना है। इसके बाद जो है आपको सिक्स अप्रैल को फिजिक्स और मैथमेटिक्स करना है, because mathematics is far all linked. और यहाँ पर आपको शुरुआत करना है कि नोट्स जो भी आपने अभी तक बना रखे हैं, आप फार्मूला बुक बना रखा है, उसकी आपको पढ़ाई करनी है, उसको आपको रिवीजन करना है। और जो लास्ट जो आपने लास्ट पेपर दिया था उससे जो एनालाइज करने के समय आपको कुछ ऐसे फॉर्मूलाज मिले होंगे या सॉल्व सोल्यूशंस देखकर कुछ फॉर्मूला मिला होगा। सोल्यूशंस के लिए अगर आपको कोई भी पर्टिकुलर सोल्यूशन नहीं पता चल रहा है तो आप यूट्यूब पे जाकर उसका सोल्यूशन देखिए, कोई ना कोई टीचर से पढ़ा रखा होगा, पर उसमें ही घुस मत जाइए, बस यहाँ पर देखिए। इसके बाद जो है फिजिक्स का पेपर दीजिए, जो आपका एक पेपर होता है 2017 का, सिर्फ फिजिक्स का सेक्शन जो है आप एक बार एग्जाम में दीजिए, बिना सोल्यूशंस को देखिए। इसमें 1.5 आवर्स लीजिए, एक आवर्स का पेपर होता है, आप डेढ़ घंटा लीजिए और दीजिए। इसके बाद जो है एनालाइज कीजिए पेपर को और लेफ्ट ओवर वाले को सोल्यूशंस देखिए और सॉल्व कीजिए, या सोल्यूशंस देखकर ही बस छोड़ दीजिए। उसके बाद सो जाइए, फन कीजिए, मज़ा आएगा। इसके बाद जो है सेवन अप्रैल को आप केमिस्ट्री का पेपर दीजिए। अब देखिए केमिस्ट्री में उतने सोल्यूशंस नहीं होते, इसलिए आपको वो टाइम भी बचाना है। सबसे पहले आपको केमिस्ट्री के नोट्स सारे देख लेने हैं सुबह सुबह, उसके बाद केमिस्ट्री का एक पेपर आपको देना है जो आपको 2017 का देना है। इसके बाद फिर आप एक लंबा ब्रेक लीजिए, मज़े कीजिए, कुछ और पढ़िए। उसके बाद फिर 2018 का पेपर भी दीजिए।
बिना पहले वाला का एनालाइज किए, कुछ मत कीजिए पहले वाले का, क्योंकि केमिस्ट्री में वो ज़रूरत नहीं है, हमें हर चीज़ देखने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद जो है हमें केमिस्ट्री में टास्क फोर में है कि सारा का सारा एनालिसिस करना है दोनों पेपर को और लेफ्ट ओवर्स को देखना है कि इसके सोल्यूशंस क्या हो सकते हैं, इसके आंसर्स क्यों हैं। सो वो आपको एक एनालिसिस देगा। तो दो पेपर आपने सॉल्व कर लिया 2017-18 आपको सेवेंथ अप्रैल को। बढ़ते हुए एट्थ अप्रैल को जो है आपको अपना नोट्स प्रिपेयर करना है, गो थ्रू अपना करना है सारे सारे नोट्स। इसके अलावा आपको प्रैक्टिस करना है फिजिक्स के भी ट्वेंटी क्वेश्चंस, केमिस्ट्री के भी ट्वेंटी क्वेश्चन, मैथमेटिक्स के भी ट्वेंटी क्वेश्चंस, वो आपको इंटरनेट पे मिलेंगे, या फिर जो है आप Previous year में जो आपने 2017-18 किया था उसमें कुछ क्वेश्चंस लेफ्ट हैं तो उनको भी जाके गो थ्रू कीजिए और उनको सॉल्व कीजिए, एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड की उनके सोल्यूशंस को देखिए। इसके बाद जो है आप एक फार्मूला बुक अगर आपके पास नहीं है तो मैथमेटिक्स के लिए बना सकते हैं, या फिर जो है उनको आप गो थ्रू कर सकते हैं। इसके बाद जो है दोस्तों आपको maths and chemistry ninth April को पढ़ना है। सबसे पहले आपको टेन क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं डिफरेंट टॉपिक से इस बार मैथमेटिक्स के, जो मैंने आपको बताया कि पांच टॉपिक आप पहले करेंगे, उसके बाद फिर पांच टॉपिक आप दूसरे टॉपिक से करेंगे। उसके बाद मैथमेटिक्स का जो है आप फुल पेपर देंगे इस बार 2018 का, दो घंटे का समय लेकर जितना सॉल्व होता है उतना स्कोर आप मार्क करेंगे। 2019 का भी पेपर देंगे 1.5 आवर्स लेकर, और उसके बाद जो है एनालिसिस करेंगे दोनों पेपर का और लेफ्ट ओवर्स को भी प्रैक्टिस करेंगे। सो ये जो है आपके नाइन्थ अप्रैल तक का मैंने आपको शेड्यूल बताया। टेंथ अप्रैल को आपको फिजिक्स और मैथमेटिक्स के साथ जाना है। सबसे पहले जो है आपको फिजिक्स के सारे नोट्स को देखने हैं, 2018 का फिजिक्स का पेपर इस भी इस बार सॉल्व करना है 1.5 आवर्स लेकर, क्योंकि अभी भी मैं चाहता हूँ कि आप उसमें रिदम में आए कि जो है पेपर सॉल्व करने का आपका हैबिट बन रहा है। Because paper जो है मेन डे पर आप फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे। आज के दिन यूट्यूब वीडियो भी कोई आठ मिनट का देख नहीं पा रहा, तो बहुत फ्रस्ट्रेशंस हो जाती हैं। इसके बाद जो है आपको 2018 का पेपर सॉल्व करना है फिजिक्स का, फिर आपको 2019 का जो है कैटेगरी वन सिर्फ सॉल्व करना है, 2018 का सॉरी, तो वो भी आपको सॉल्व कर लेना, फिर एनालाइज करना है दोनों का पेपर को और फिर देखना है कि आपके स्कोर्स कहाँ बन रहे हैं। दो हज़ार इलेवेंथ अप्रैल को जो है दोस्तों मैथमेटिक्स और फिजिक्स करना है, जिसके ऑल टॉपिक्स आपको रिविजन्स करने हैं पहले, और उसके बाद फिजिक्स का जो है आप पेपर सॉल्व कर सकते हो, प्रैक्टिस कर सकते हो ten topics of ten questions in the mathematics section, और इसके बाद जो है आपको एनालाइज करना है। अब देखिए इसके बीच में तो आपका जेई का कोई भी दिन का पेपर आ सकता है, तो जेई के एक दिन पहले आप सिर्फ जेई के लिए कुछ वीडियोस देख सकते हैं या फिर जो है आप उसके लिए कुछ रिविजन्स कर सकते हैं सारे नोट्स का, और दूसरा दिन जेई देके आएंगे। जेई में आप कभी भी टेंशन नहीं लीजिएगा WBJEE का, उसको उसको हटा दीजिए दिमाग से। और फिर जो है आने के बाद कोई होप्स मत रखिए, छोड़ दीजिए उस पेपर को और उसके बारे में दोस्तों से डिस्कस मत कीजिए, because that will create a hamper in your mind. इसके बाद जो है क्योंकि दो तीन दिन और ख़राब हो जाएगा उसके लिए, टेन फोर्टीन अप्रैल को फिर WBJEE से जब वापस आ जाइए मोड में, नोट्स में गो थ्रू कीजिए और इस बार एनालाइज कीजिए 2017 से लेके 19 का, क्योंकि हमने सारे पेपर्स कंप्लीट कर लिए, और चार पॉइंट्स को एक पेपर में नोट कीजिए। सबसे पहले नोट कीजिए कि क्या आपके स्ट्रेंथ्स हैं, क्या आपके वीकनेस हैं, पेपर्स में कौन कौन से चैप्टर्स हैं जो आप नहीं कर पा रहे। सिर्फ WBJEE के previous year question से अपॉर्चुनिटीज़ देखिए कि कौन-कौन से ऐसे क्वेश्चन है जो भाई देखते ही लगता है कि हो जाता है। इसके बाद जो है थ्रेट्स को देखिए कि ये, ये वाला साला जितना भी पढ़ लूँ होता ही नहीं है, तो वो थ्रेट्स अगर आपके ज़्यादा हैं तो इसका मतलब आपने तैयारी नहीं की है, या स्ट्रेंथ्स आपकी ज़्यादा है तो आपकी तैयारी अच्छी है, वीकनेस ज़्यादा है तो इसका मतलब हमें यहाँ पर इंप्रूव करने की ज़रूरत है। बहुत सारे लोगों का प्रोबेबिलिटी एकदम समझ में नहीं आता तो उसको छोड़ सकते हैं आप। इसके बाद जो है आप रियलिस्टिक एक टारगेट बना लीजिए सेक्टर, जैसे कि अगर आपको तब तक लग रहा है कि आपके स्कोर बीस तीस के आसपास हो रहे हैं सब मिलाकर, तब जो है आप एट्टी का टारगेट ले सकते हैं या फिर फिफ्टी का टारगेट ले सकते हैं, जिस भी कॉलेज आपको टारगेट कर रहे हैं। सिर्फ जादवपुर में ही स्टिक मत रहिए, इसके अलावा भी अदर टारगेट्स को एक्सप्लोर कीजिए। फिफ्टींथ में आपको सबसे पहले जब, जब आपका फिफ्टींथ को ही अगर आपका मेन टेस्ट है तो सिक्सटींथ को आप देखिए एक दिन ध्यान रखिए, जिस दिन जेई खत्म होगा उसके दो दिन बाद आपको फर्स्ट मॉक देना है आपके डब्ल्यू बी जे ई के लिए। फर्स्ट मॉक आप कैसे देंगे, Practice papers ले सकते हैं मेरे चैनल से, या फिर जो है आप 2021 एक ईयर और छोड़कर 2021 का पेपर वो भी आपको मिल जाएगा हमारे वेबसाइट पे। आपको वही टाइम जो आपका 11 से 1 है और आपका 2 से 4 है, वही टाइम पे आपको ये पेपर को देना है और ये पेपर भी आपको देखने को मिल जाएगा। और एक लॉन्ग ब्रेक पे पर आप ये पूरा पेपर दीजिए। बढ़ते हुए इसके बाद आपको बीस्ट मोड पे आ जाना है क्योंकि अब आपका एग्जाम काफ़ी करीब है। इसके बाद जो है मैथ्स का एक दिन प्रैक्टिस करना है, आपको 3 दिन प्रैक्टिस करने हैं, मैथ्स प्रैक्टिस करना है। मैथ्स के सारे नोट्स पे जाइए, 2017 से लेकर 19 के जितने भी पेपर्स हैं उनको सॉल्व कीजिए। जो भी पेपर्स आपने पहले भी सॉल्व कर रखा उन्हीं को वापस से सॉल्व कीजिए, बिकॉज वो आपका एक मसल मेमोरी डेवलप करेगा। इसके बाद जो है आप देखें तो टास्क 3 में आपके 2020 का जो पेपर हमने छोड़ा था उसका पूरा पेपर हम 2 घंटे बैठकर देंगे और उसका मार्क्स एनालाइज करेंगे, और एनालाइज करने के बाद जो है हम उसको सॉल्व नहीं करेंगे, हर क्वेश्चन को सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ 2020 का पेपर एक बार देख करके हम एनालाइज करेंगे कितना स्कोर हमारा बन रहा है। फिर हम लोग दूसरा दिन फिजिक्स का पेपर लेंगे और उसके बाद जो है 2017 से लेकर 19 में जितने भी क्वेश्चन हमने सॉल्व किए, जो जो छूट गए या फिर जो हमें लगता है कि वापस से करने से बेटर होगा उनको वापस से सॉल्व कीजिए। ये सोल्यूशन सिर्फ देख लीजिए यूट्यूब पे जाकर और फिर से वो सारे क्वेश्चंस को एक बार देखिए। उसके बाद फिर से फिजिक्स का जो है सारा पेपर एक बार वापस से दीजिए 1 घंटे के लिए। इस बार एक एक घंटा ही जितना टाइम दिया है डब्ल्यू बी जे ई ने उतना ही करना है, और फिर एनालाइज कीजिए पर सॉल्व मत कीजिए। इसके बाद जो है आप दो हज़ार, मैंने अठारह अप्रैल को केमिस्ट्री को लीजिए, पर आपको ध्यान रखना है कि केमिस्ट्री में आसान होता है सारी चीज़ें करना, फिर भी हम केमिस्ट्री के दिन सिंस हमने मैथ्स और फिजिक्स में ऑलरेडी अपना माथा बहुत ज़्यादा खटा लिया है, सो फिजिक्स के दिन भी हम 2017 से 19 का पेपर करेंगे, वापस से सारा सोल्यूशंस देखेंगे, कोई क्वेश्चन नहीं भी आ रहा है थ्रेट्स है तो भी सोल्यूशन देखेंगे क्या कुछ मैच कर जाए। 2020 का पेपर हम केमिस्ट्री का वापस से देंगे और फिर हम एनालाइज करेंगे, बट हम सॉल्व नहीं करेंगे। और उस दिन मज़े मज़े करेंगे, घूरेंगे फिरेंगे, नाचेंगे, क्योंकि इसके बाद जो है हमें काफ़ी पढ़ना है।
इसके बाद जो है 19 अप्रैल को आपको दो जो है सारे की सारे सब्जेक्ट्स को लेना है, एनालाइज करना है, 2020 का सोल्यूशंस देखना है कि कैसे हो रहा है, सॉल्व करना है हर एक क्वेश्चन। हमें इस दिन जो है अपना वीकनेस को डिफाइन करना है, क्योंकि अब अब ख़त्म हो चुका है आपका वीकनेस को टारगेट करना। अब वीकनेस को देखने के बाद वो वीकनेस के सारे लेक्चर्स को देखने हैं कि कौन-कौन से चैप्टर्स हैं जिनमें अभी भी मैं काफ़ी वीक हूँ, तो उसको हम प्रैक्टिस कर सकते हैं। आपको थ्रेड्स को बहुत ही जल्दी आइडेंटिफाई करना है, ऐसे ऐसे चैप्टर जिनके क्वेश्चंस नहीं बन रहे, नहीं समझ में आ रहा, माथा के ऊपर जा रहा है, उन सारे पेपर्स को मार्क कर लेना है कि ऐसे क्वेश्चंस अगर मैं देखा इन पेपर में तो बस छोड़ देना है इसको। इसके बाद जो है एक मोटो लेना है आपको। देखिए मैं एक कॉलेज आपको चाहता हूँ, मैं जिस भी कॉलेज में पढ़ना चाहता हूँ वहाँ पर मैं चाहता हूँ कि मैं जब पहुँचूँ तो मुझे लगे कि मैंने मेहनत की है। कभी भी ऐसा ना लगे कि जो है भाई तुक्का मारा पहुँच गया। सी ये तुक्का ट्रिक्स वाला लाइफ नहीं है, ये वो चैनल नहीं है जहाँ पर तुक्का ट्रिक्स चलेगा। यहाँ पर जो है आपको मेहनत करनी पड़ेगी। तो अगर आप पहुँच गए कैंपस के अंदर, जादवपुर के अंदर, हेरिटेज के अंदर या कल्याणी के अंदर, तो आपको ऐसा फील होना चाहिए कि मैंने मेहनत की है तब मुझे ये मिला है। ओके, तो ये अगर आपका मोटो है तब जो है ये वीडियो आपके काम आ सकता है। तो आपको गेस नहीं मारना है, कभी भी गेस नहीं मारना है। तो तेरह मिनट का वीडियो बहुत कम बच्चे देख रहे होंगे दोस्तों। अगर बहुत कम बच्चे में आप हैं तो इसका मतलब सोच लीजिए कि आप तैयारी करने के लिए तैयार हैं। यहाँ पर दो है दो बीस अप्रैल की बात करूँ तो प्रैक्टिस कीजिए सारे क्वेश्चंस को और वॉच कीजिए वीक पॉइंट्स के सारे लेक्चर्स को। कोई भी मॉक मत दीजिए, कोई ज़रूरत नहीं है। प्रैक्टिस कीजिए और गो थ्रू कीजिए अपने नोट्स को और मैंने आप एक ब्रेक ले लीजिए, क्योंकि इसके बाद जो शुरू होता है Bengali में कहते हैं कोरबो लोड़बो जीतबो रे, ये पर्टिकुलर सेंटेंस है कि आप बड़ी मेहनत करेंगे और जीत के आएंगे। ठीक है, आपने देखा होगा के के आर का पहले ये मोटो था जब सौरव गांगुली खेलते थे, तो इसके बाद जो है गौतम गंभीर का भी था कोरबो लोड़बो जीतबो रे, तो वो भी पर्टिकुलरली आप समझ सकते हो। तो इसके बाद जो है उन्हें दो बार I P L भी जीता उस समय। सेकेंड मॉक आपको देना है इक्कीस अप्रैल स्टार्टिंग में। प्रैक्टिस कीजिए क्वेश्चंस को, आपको यहाँ पर लिंक मिल जाएगा इस पीडीएफ पे। इसके बाद जो है practice papers पे या फिर जो है आप previous year के क्वेश्चंस को डाउनलोड कर सकते हैं और 2022 का पेपर दे सकते हैं। 2022 का पेपर में पहले पेपर जैसा जैसा टाइमिंग दिया हुआ है वैसे वैसे टाइमिंग में दीजिए, जो कि मेन डे में आपको एक हैबिट बन जाएगा। यहाँ पर जो है आपके वीक पॉइंट्स को आपको मार्क करना है, मार्क क्वेश्चंस करना है और नोट्स के साथ गो थ्रू करना है वापस से। इस बार सॉल्व भी करना है और नोट्स के साथ वापस से घूरना है कि हमने क्या क्या मिस किया है, कि ये वाला पर्टिकुलर टॉपिक नहीं है था मेरे नोट्स में तो उसमें हम जाकर वापस से पढ़ें, तो वो आपको करना है। इसके बाद आपको एक दिन लेना है, इसका नाम है स्ट्रेंथ डे। अब स्ट्रेंथ क्या है कि आपने कौन कौन से, अब तो बहुत सारे पेपर्स आपने सॉल्व किए, आपको समझ में आ चुका होगा कि आपकी कौन कौन सी मजबूत वाली जगहें हैं। सो, अगर आप मजबूत वाली जगहें पर देखें तो वो मजबूत वाले जो टॉपिक्स आपको लगते हैं, जैसे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स मेरा काफ़ी मजबूत है, इसके अलावा जो है मैथ्स में मेरा वेक्टर्स काफ़ी अच्छा है, तो वो सारे जो टॉपिक्स हैं जैसे भी अपने नोट्स रख रखे हैं उनको आपको बीस बीस क्वेश्चन सॉल्व करने हैं।
केमिस्ट्री में आपको थर्टी क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, क्योंकि केमिस्ट्री में आप जितना ज़्यादा कर सके उतना ज़्यादा बेहतर है। कि मैथ्स में ट्वेंटी क्वेश्चन स्ट्रेंथ, मैंने एक एक चैप्टर का मैं ट्वेंटी क्वेश्चन कह रहा हूँ, तो जितना ज़्यादा हो सके दोस्तों, इस बार क्या है कि सोल्यूशंस देखते देखते आपको करना है ना, सो आप शॉर्टकट्स में जल्दी जल्दी करें तो आपका हो जाएगा। पाँच छः चैप्टर्स आपका स्ट्रेंथ है तो उन सारे क्वेश्चंस आप लगा लें, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस उठा लें, जो भी उठा लें, बट आप 2023 का पेपर टच मत करें। सो आपने फिजिक्स के भी क्वेश्चन सॉल्व कर लिए और ऐसे करके आपका स्ट्रेंथ में आपने और अपना बिल्डअप किया और कुछ जो भी क्वेश्चंस आप बनाते जा रहे हैं उनके नोट्स आप साइड बाय साइड रखते जा रहे हैं। यहाँ पर जो है थर्ड मॉक आपको देना है दोस्तों, इस बार अब आपको देना है थर्ड मॉक ट्वेंटी थर्ड अप्रैल को, ये हमारा लास्ट डे के एक दिन पहले का है। प्रैक्टिस करना है practice papers में और आपको 2023 का नहीं तो पेपर आपको दे देना है। और जो मैंने आपको बताया कि दो ग्यारह से लेकर एक और फिर दो से लेकर चार आपको पेपर देना है। इतना धूप है दोस्तों, अगर आप लोग भी ऐसे घर पे रहते हैं जहाँ पर जो है बड़ा धूप है, उसमें भी आप पेपर देना, जिसका मतलब आप मेहनत कर रहे हैं तो इसका मतलब आपका सक्सेस रेट काफ़ी हाई है। इसके बाद जो है आपको दो हज़ार चौबीस तारीख को सारे 2000 पेपर का एनालाइज करना है, उसके सारे सोल्यूशंस देखने हैं और जितने भी आपने प्रीवियस ईयर अभी तक किया है उन सारे का एक एक क्वेश्चन उठाकर लेक्चर देखना है कि इसमें क्या ऐसे करके वो टीचर सॉल्व कर रहा था। कुछ ना कुछ इंसाइट्स आपको ज़रूर मिलेगा जो आपके मेहनत कर सकता है। अब जो है मैथ एंड गो बहुत सारे चैनल है और 25 अप्रैल को दोस्तों आपको देखना है कि जो है कि आप फन कीजिए, मज़े कीजिए और नोट्स के साथ गो थ्रू कीजिए। इसके बाद आप कोई भी मॉक मत दीजिए फाइनल डे तक और फिर आपका जो सक्सेस रेट है वो काफ़ी हाई हो जाएगा। सो ये था पर्टिकुलर वीडियो दोस्तों, मैं लेट हो रहा हूँ अपने काम के लिए तो मैं निकल रहा हूँ और मैं आपको ये सारा चीज़ें बता चुका था। और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल कीजिए सब्सक्राइब। और ये वाला जो पीडीएफ है स्ट्रेंथ और जो चैप्टर वाइज वेटेज का जो एक्सेल शीट है वो दोनों मैं आपको एक्सेल शीट ड्राइव नीचे दे दूंगा, या फिर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल कीजिए सब्सक्राइब।